ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नव दुर्गा नव विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नव दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नव आउशधियां हैं। ये वशदियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। नो दुरगा के नो रोपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। आयर्वेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती हैं। आयर्वेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुर्गा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करने चाहिए। संपूर्ण विश्वी देवियों के स्वरूप हैं। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं, वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे, तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवि के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। चतुर्थ कूश्मांडा यानि पेठा। नवदुर्गा का चौधा स्वरूप कूश्मांडा है, इस आउशदी से पेठा मिठाई बनती है। इसलिए इस रूप को पेठा कहते हैं, इसे कुमडा भी कहते हैं, जो पुश्टिकारक, वीर वर्धक और रक्त के विकार को ठीक कर पेठ को साफ करने में सहायक है। मानसिक रूप से कमजोर व्यक्ति के लिए ये अम्रित के समान है, ये शरीर के समस्त दोशों को दूर कर हिर्दे रोग को ठीक करता है। माता के बारे में और बताएंगे इसकंद्र माता के और्षधी अगुण। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपसे अन्रोध है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी मा के किरपया पर सदयो भनी रहे। जै मादूर के। पर सुनित्स लिन है किर वेस्भ का की रहे हैर यूजब अन्रोध है झाल झाल